हलो चिल्डरन वेलकम टो विद्याकूंच पीडी रूम एपिसोड सेवन जो कभी भी संगश और समस्याओं से हार नहीं मानते जीवन में उन्हें सफलता जरूर मिलती है बच्चों इस बात को एक कहानी से समझते हैं जापान की लोगों को ताजी मचलियां खाना बेहत पसंद था और ताजी मचलियां पकड़ना और उन्हें फटाफट बेचने में वहां के मचवारे माहिर थे पर समस्या यह थी कि समुद्र की किनारे मचलियां कम मिल पाती थी परिनाम स्वरूप मचवारों को समुद्र के बीच जाकर मचलियां पकड़ना जरूरी हो चुका था पर इस समस्या को मचवारों ने चुनोती समझ स्विकार किया उन्होंने बड़ी बड़ी नाओ बनाई और समुद्र में दूर जाकर धेरों मचलियां पकड़कर नाओ में डाल दी और जब तक किनारे पर पहुँचे तीन चार दिन हो चुके थे मचलियां बासी हो चुकी थी लोगोंने ऐसी मचलियां कम पसंद की पर मच्छुआरोंने हार नहीं मानी उन्होंने अपनी नाओं में बड़े-बड़े फ्रीजर बिठा दिये अब समुद्र के बीच मचलियां पकड़ते और फ्रीजर में डाल देते पर जब किनारे पर आते लोगों ने फिर उन मचलियों को नापसंद किया और कहा ये मचलिया ताजी तो है पर जमी हुई है मचवारों ने फिर हार नहीं मानी उन्होंने अपनी नाओं में बड़े बड़े वाटर टेंक लगा लिये अब फिर मचलिया ढेरो पकड़ते और वाटर टेंक में डाल देते किनारे पहुँचने तक वो मचलिया वाटर टेंक में तेरती पचाडे मारती और ठक कर सुस्त हो जाती थी इन मचलियों को लोगों ने फिर नापसंद किया और कहा ये मचलिया ताजी तो है पर सुस्थ और ठकी हुई है मचुआरों ने फिर हार नहीं मानी उन्होंने सोचा कि इस समस्या का कोई सही समाधान किया जाए अन्त में उन्होंने उस water tank में shark fish डाल दी अब जब धेरो मचलिया पकड़कर tank में डाली कुछ मचलियों को shark fish खा जाती थी लेकिन खुद को बचाने के लिए जो मचलिया निरंतर पानी में टैरती घूमती रहती थी उन मचलियों को जब किनारे जाकर बेचा लोगों ने उसे बेहद पसंद किया मच्वारों के संघश और महनत भरी कोशिश ने उन्हें सफलता जरूर दिलाई इस कहानी से हम यह सिखते हैं कि जीवन में आई छोटी बड़ी समस्याएं, मुश्किले या संघश से हमें हार कभी नहीं मानना चाहिए बलकि मच्वारों की तरह निरन तर प्रयास करते रहने चाहिए और जीवन की यह समस्याएं तो शार्क फिश की तरह है जो हमें पहले से और बहतर बनाती है कहते हैं कि जिनके ख्वाब उचे और मस्त होते हैं इम्तहान भी उनके जबरजस्त होते हैं दिन चल्ड़ है रहने लगारा रहने रहने कि जिवाब भी उनके राता है इवलबस यार्ण दे स्ट्रेंग वीज जिक तरह चाहिए जे तर काने ढु रहने गाराती हैं यह प्तेस्ट चुक्ते जिवाब गिए जिवाब लेखे रहने इश कि उर्णे की तरहारी But continuous efforts will end to the story of success Do you know the struggle in which you are today Is developing the strength and stamina which you will need tomorrow And remember one thing that behind every successful story There is a lot of unsuccessful efforts So keep on trying, do hard work, be successful And best of luck, हम फिर मिलेंगे Till then, bye bye